सो गाइस, जैसा कि आज जो आपका SSC CHSL का 31 मई का सेकंड शिफ्ट का एग्जाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 31 मई के सेकंड शिफ्ट के एग्जाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC CHSL से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि who said article 32 is the heart and soul of the constitution, यानी भारतीय संविधान की अनुच्छेद 32 को जो है किसने आत्मा और हृदय कहा है। तो देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 को जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा आत्मा और हृदय कहा गया है। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले अनुच्छेद 32 के बारे में, तो देखिए अनुच्छेद 32 में आपका क्या कहा गया है, यह जो है एक नागरिक को उनके उल्लंघन के मामले में जो है किसी भी मौलिक अधिकारों का सहारा लेने के लिए जो है सर्वोच्च न्यायालय में पहुंचने का अधिकार है देता है। ये जो आपका अनुच्छेद 32 में कहा गया है और अनुच्छेद 32 को ही जो है इसे संवैधानिक उपचार का अधिकार के रूप में भी जो है जाना जाता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि Anand Math novel was composed in which language, यानी आनंद मठ उपन्यास जो है ये किस भाषा में लिखा गया था। तो देखिए आनंद मठ उपन्यास को जो है ये बंगाली भाषा में लिखा गया था, तो बंगाली भाषा आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले आनंद मठ उपन्यास को, इसको इसके लेखक कौन थे, तो देखिए आनंद मठ उपन्यास के जो लेखक थे ना ये बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय थे, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा ये जो वंदे मातरम है ना ये बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा लिखा गया था, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि Kalidas Samman was first awarded in which year, यानी कालिदास सम्मान सर्वप्रथम जो है ये किस वर्ष प्रदान किया गया था। तो देखिए कालिदास सम्मान सर्वप्रथम जो है ये आपका 1980 में प्रदान किया गया था, तो 1980 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले कालिदास सम्मान ये जो है किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो ये आपका रंगमंच के क्षेत्र में दिया जाता है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि Kalidas Samman is presented by which state of India, यानी कालिदास सम्मान जो है भारत के किस राज्य सरकार द्वारा प्रदान किया जाता है। तो देखिए ये जो आपका कालिदास सम्मान है ना ये भारत के मध्य प्रदेश राज्य सरकार द्वारा जो है प्रदान किया जाता है, तो मध्य प्रदेश आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले कालिदास सम्मान के प्रथम पुरस्कार विजेता कौन थे, तो ये आपके सुमन गुड्डी श्रीनिवास अय्यर थे, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। 2021 में कालिदास सम्मान ये जो है किसे दिया गया है? तो ये पंडित वेंकटेश कुमार को दिया गया है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि बी एस येदियुरप्पा ने कितनी बार जो है कर्नाटक राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं और 2021 में जो है इस्तीफा दिए हैं। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि ये जो बी एस येदियुरप्पा है ना, ये जो है कर्नाटक के चार बार जो है मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ले चुके हैं। तो चार बार आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि what is the name of the autobiography of Surendra Nath Banerjee, यानी सुरेंद्र नाथ बनर्जी की जो है आत्मकथा का नाम पूछा गया था। तो देखिए ए नेशन इन मेकिंग, ये जो ऑटोबायोग्राफी है ना, ये सुरेंद्र नाथ बनर्जी की है। यानी जो ये ए नेशन इन मेकिंग, ये जो आत्मकथा है ना, ये सुरेंद्र नाथ बनर्जी की आत्मकथा है। तो ए नेशन इन मेकिंग आपका करेक्ट आंसर होगा, जिसे उन्होंने राजनीति छोड़ने के बाद लिखा था और अंततः 1925 तक जो है इस पुस्तक को पूरा किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि Totaram Sharma related to which instrument, यानी तोताराम शर्मा जो है ये किस वाद्य यंत्र से संबंधित है। तो देखिए ये जो आपके तोताराम शर्मा है ना, ये आपके पखावाज यानी ढोलक से जो है संबंधित है। तो आपके ऑप्शन में या तो पखावाज दिया होगा या फिर ढोलक या ड्रम दिया होगा, तो इनमें से जो भी ऑप्शन में दिया होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि who won choreography award in 1992, यानी उन्नीस सौ बिरानवे में जो है कोरियोग्राफी पुरस्कार ये जो है किसने जीता था। तो देखिए कोरियोग्राफी पुरस्कार उन्नीस सौ बिरानवे में जो है ये चिन्नी प्रकाश ने जीता था। और किस मूवी के लिए, तो हम मूवी के लिए जो है इन्होंने जीता था। तो चिन्नी प्रकाश आपका करेक्ट आंसर होगा। और किस सॉन्ग के लिए जीता था ये जो आपको कमेंट करके जरूर जवाब देना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि who is the author of the book the inheritance of loss, यानी द इनहेरिटेंस ऑफ लॉस पुस्तक के लेखक कौन है। तो देखिए इस पुस्तक के जो लेखक है ना, ये किरण देसाई है। तो किरण देसाई आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि विच इज इनकरेक्ट, यानी इनमें से कौन सा संबंध जो है वो गलत दिया हुआ है। जहां पे ऑप्शन में आपका दिया हुआ था कि बिस्मिल्लाह खान का जो संबंध है वो सितार वादक से है, तो ये जो संबंध था ना ये आपका गलत दिया हुआ था, क्योंकि बिस्मिल्लाह खान, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान का जो संबंध है ये शहनाई वादक से है। तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि रमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय संगीतकार कौन थे। तो देखिए रमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाली जो प्रथम भारतीय संगीतकार थी ना, ये एम एस सुब्बालक्ष्मी थी। तो एम एस सुब्बालक्ष्मी आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले एम एस सुब्बालक्ष्मी को कब जो है रमन मैग्सेसे पुरस्कार प्रदान किया गया था, तो ये उन्नीस सौ चौहत्तर में प्रदान किया गया था। इसके अलावा एग्जाम में ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि रमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन थे, तो ये आपके आचार्य विनोबा भावे थे। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा ये भी पूछा जाता है कि रमन मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी। तो देखिए रमन मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाली जो प्रथम भारतीय महिला थी ना, ये आपकी मदर टेरेसा थी। तो मदर टेरेसा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए रमन मैग्सेसे पुरस्कार को जो है।
एशिया का नोबेल प्राइज भी कहा जाता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ बताया था कि सही जोड़ी चुनना था, चार ऑप्शन दे दिए थे, जिसमें आपका एक ऑप्शन था कि आईसीसी क्रिकेट विश्व कप का जो तेरहवां संस्करण होगा ना, जो कि आपका 2023 में होगा, वो आपका भारत में आयोजित किया जाएगा। और ये जो आपका जोड़ी था ना वो सही दिया हुआ था, क्योंकि आईसीसी क्रिकेट विश्व कप का जो तेरहवां संस्करण जो कि आपका 2023 में होगा वो भारत देश में आयोजित किया जाएगा। तो ये ऑप्शन जो आपका सही था, तो ये जिन्होंने भी लगा उनका सही होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि हाइड्रा ये जो है किस संघ का जंतु है, तो देखिए ये जो आपका हाइड्रा है ना, ये आपका निडेरिया संघ का जंतु है, तो निडेरिया आपका करेक्ट आंसर होगा। और मैं आपको बता दूं दोस्तों कि आपके वाद्य यंत्र से संबंधित हर शिफ्ट में एक से दो प्रश्न पूछे जा रहे हैं। जैसे कि पूछा जाता है कि सितार वाद्य यंत्र से कौन संबंधित है, जैसे कि आपके पंडित रविशंकर, उमाशंकर मिश्र, बुधादित्य मुखर्जी, विलायत खान, शाहिद परवेज, उसके बाद वंदे हसन, ये सब जो आपके सितार वादक से संबंधित है। वहीं अगर सरोद वादक की बात कर ले तो अमजद अली खान, अलाउद्दीन खान, अली अकबर खान, विजय जीता राय चौधरी, मुकेश शर्मा, बुधादेव दास गुप्ता, ये जो आपके किससे संबंधित है तो सरोद वादक से संबंधित है। वहीं अगर संतूर की बात कर ले तो शिव कुमार शर्मा और भजन सोपारी, ये जो आपके संतूर वाद्य यंत्र से संबंधित है। सहनाई वाद्य यंत्र की बात कर ले तो इसमें आपका बिस्मिल्लाह खान, अली अहमद, हुसैन खान, दयाशंकर जगन्नाथ, ये सब जो आपके सहनाई वादक से संबंधित है। बांसुरी में आपके हरिप्रसाद चौरसिया, पन्नालाल घोष, राजेंद्र कुलकर्णी, वी कुंजमणि, ये सब जो आपके बांसुरी वादक हैं। तबला वादक में आपके जाकिर हुसैन, अल्लाह राखा खां, गुदई महाराज, किशन महाराज, लतीफ खान और सुखविंदर सिंह, ये जो आपके तबला वादक हैं। वायलिन में अगर पूछा जाए तो T N Krishnan, doctor N Raj Rajam, L Subramaniam, ये सब जो आपके वायलिन से संबंधित हैं। इसके अलावा अगर आपसे सारंगी में पूछा जाए तो शंकुर खान, पंडित रामनारायण और रमेश मिश्रा, सुल्तान खान, ये सब जो आपके सारंगी से संबंधित हैं। तो इतने सारे क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं, जो कि 100% रियल और ऑथेंटिक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए तो इसी तरह का रियल कंटेंट पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक यू ऑल।